हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे चैनल पे। मैं हूं आपका दोस्त साजिद अलवी। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको सिखाएंगे एक पफ स्लीव्स। एक पफ स्लीव्स के अंदर हम आपको एक डिज़ाइन बनाना बताएंगे किस प्रकार से आप इसके अंदर बहुत सुंदर सा एक डिज़ाइन बना सकते हैं। और साथ ही हम आपको बताएंगे कि आपकी एक सिंपल आस्तीन और एक पफ स्लीव्स की जो कटिंग होती है उसमें क्या फ़र्क होता है और कैसे आप बहुत ही ईजिली एक पफ स्लीव्स की कटिंग कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमने एक डिज़ाइन बनाने के लिए दो कपड़े लिए हैं। एक कपड़ा यहाँ पे हमारा प्लेन कपड़ा है, इस प्लेन कपड़े से हम बनाएंगे अपनी आस्तीन पफ स्लीव्स। और जो हमारे पास यहाँ पर प्रिंटेड कपड़ा है, इस प्रिंटेड कपड़े का इस्तेमाल हम करेंगे अपनी आस्तीन के अंदर डिज़ाइन बनाने में या फिर एक फ्रिल बनाने में। तो उसको निकाल देते हैं, इसका काम बाद में होगा। अब यहाँ पे हम लेंगे अपना मेन कपड़ा। तो यहाँ पे हमने हमारे पास एक प्लेन मेन कपड़ा है, तो इस कपड़े को हमने यहाँ पर इस प्रकार से फोल्ड करके आपके सामने यहाँ पर ऐसे रखा हुआ है। इसमें से हम अपनी आस्तीन बनाएंगे। अब इसके बाद यहाँ पर हमने एक पेपर में, सिंपल से एक न्यूज़पेपर में अपनी जो आपकी नॉर्मल स्लीव्स होती है, जो भी आप अपने सूट में या Blouse में लगाते हैं कटिंग करके, इसी तरीके से एक पेपर पे हमने अपनी अपनी आस्तीन कटिंग यहाँ पर कर ली है। अब हम आपको इस इस आस्तीन के अकॉर्डिंग पफ स्लीव्स की कटिंग करना बताएंगे। तो इसको हम यहाँ पर ऐसे फोल्ड कर देते हैं। अब इसके बाद आपको अपनी नॉर्मल स्लीव्स को यहाँ पर इस तरीके से रखना है। यह आपकी नॉर्मल स्लीव्स है और इसमें से आपकी एक पफ स्लीव बनेगी। अब हम आपको बता दें हैं कि इसमें आपको क्या चेंज करना पड़ेगा ताकि ये आपकी एक पफ स्लीव्स बन जाए। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर ये हमने अपनी आस्तीन ली है। इसकी जो हमने लंबाई रखी है वो रखी है फाइव इंच। फाइव इंच लंबी ये आपकी आस्तीन है। अब आपको पफ स्लीव्स बनाने के लिए इस कपड़े की जो लंबाई है कम से कम आपको यहाँ पर डेढ़ इंच या फिर दो इंच लंबी लेनी पड़ेगी। तो यहाँ पे हम इसको डेढ़ इंच बड़ा निशान लगाएंगे, one point five inch, one point five inch हमने यहाँ पर ले लिया एक्स्ट्रा इस प्रकार से। अब इसके बाद में ये जो आपके कपड़े की चौड़ाई है, ये देखिए आपका जो आर्म होल है वो यहाँ पर है, हमारा आर्म होल यहाँ पर है। तो इसमें हम यहाँ पर हम इसकी चौड़ाई भी ज़्यादा लेंगे क्योंकि इस पफ स्लीव्स में आपकी नीचे की तरफ यहाँ पर और यहाँ पर चुन्नटें पड़ेंगे। चुन्नटें पड़ने से ये जो आपके कपड़े की चौड़ाई है यहाँ पर ये कम हो जाएगी। इसलिए हम यहाँ पर कम होने के बाद आपकी आस्तीन छोटी ना पड़े, इसलिए हम आपको पहले से ही कपड़ा यहाँ पर ज़्यादा लेना पड़ेगा। तो यहाँ पर हम कम से कम चार या पाँच इंच कपड़ा एक्स्ट्रा लेंगे। तो यहाँ पर निशान से करीब पाँच इंच कपड़ा ले लेते हैं एक्स्ट्रा, इस प्रकार से एक्स्ट्रा निशान लगा दिया यहाँ पर। अब आपको यहाँ पर दो निशान लगाने पड़ेंगे। एक निशान तो आपका ये वाला होगा जो कि आपने एक्स्ट्रा लिया है, एक निशान आपका ये वाला हो जो कि आपकी मेन लंबाई है। आपको अपने सभी साइज में ऐसे ही करना है, लेकिन अगर आप चाहें तो इसे यहाँ पर जो हमने लंबाई ली, चौड़ाई ली है एक्स्ट्रा पाँच इंच, आप चाहें तो उसको थोड़ा और बढ़ा सकते हैं। पाँच के बजाय छः कर लीजिए या सात कर लीजिए, वो आपकी चॉइस है। अगर आपको ज़्यादा प्लेट या फिर ज़्यादा चुनट चाहिए तो। ऐसे करने के बाद अब ये जो आपका ये साइज़ है आपको यहाँ पर निशान लगाना है इस प्रकार से। अब ऐसे निशान लगाने के बाद आपको इसमें एक काम करना है कि यहाँ पर जो आपका ये मार्क लगा होता है आर्म होल का मार्क, आपको इसको सीधा करना है।
ऐसे सीधा कर दिया है। ऐसे सीधा करने के बाद अब आपको जो ये आपका ऊपर वाला निशान है, इस मार्क को आपको यहाँ पर इस तरह की शेप देनी है। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमने इस तरह की शेप दे दी है। ऐसे शेप देने के बाद अब ये जो आपकी पफ स्लीव्स है या फिर ये जो आपका निशान है कंप्लीट हो चुका है। अब इसको हम यहाँ पर कटिंग करेंगे। यहाँ साइड से आपको सीधा काटना होता है। ये देखिए दोस्तों, यहाँ से सीधा काट दिया है। अब इसके बाद में ये जो आपने यहाँ पर निशान लगाया था, इस निशान के बीच में और इस निशान के बीच में आपको, या फिर थोड़ा सा और अंदर की साइड में यहाँ पर आपको एक हल्की शेप देनी है, जो कि आप यहाँ पर आर्म होल की शेप देते हैं। यहाँ पर इस तरीके से आपको यहाँ पर शेप देनी है, सिर्फ एक कप, एक कपड़े में यहाँ पे आपने एक शेप दी है। अब ये आपका पार्ट हो चुका है, ये आपका आगे का पार्ट है, ये आपका पीछे का पार्ट है। तो यहाँ पर इस तरीके से देखिए, इसमें इसमें सिर्फ आपकी लंबाई और चौड़ाई थोड़ी ज़्यादा होती है, बाकी सब कुछ सेम होता है। तो यहाँ पर ये हमने आपको अपनी पफ स्लीव्स की कटिंग करना बता दिया है। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, अब इसके बाद अब आपको उसकी सिलाई करनी है। तो सिलाई करने के लिए आपको चलना पड़ेगा मशीन पर। तो चलिए मशीन पर हम आपको इसकी सिलाई कर कर भी दिखाते हैं। लेकिन इसमें आपको एक बात और बता दूं कि यहाँ पर हमने सिर्फ ये एक आस्तीन कटिंग की है। इसी प्रकार से आपको जो दूसरे स्लीव्स है, दूसरे स्लीव्स भी, दूसरी आस्तीन भी आपको सेम साइज में ऐसे ही कट कर लेनी जैसे हमने ये कट की है। तो दोस्तों पफ आस्तीन की सिलाई करने के लिए सबसे पहले तो आपको इसके नीचे की साइड मतलब यहाँ पर चुन्नट बनानी पड़ेगी। तो इस तरीके से चुन्नट बनाएंगे। यहाँ बराबर में करीब आपको चार इंच कपड़ा छोड़ना है। फिर उसके बाद आपको कोई सुई वगैरह लेनी है और सुई की मदद से आपको कपड़े को अपनी मशीन के अंदर यहाँ पर इस प्रकार से डालना है। इस तरीके से आपकी यहाँ पर चुन्नटें बन जाएंगी और फिर इस पर सिलाई लगानी है। ये देखिए दोस्तों, इस तरीके से आपकी यहाँ पर नीचे की साइड प्लेट चुनटें बन चुकी है। और ये जो आपने चुनट डाली है, चुनट डालने के बाद ये कपड़ा आपका यहाँ पर छोटा हो गया है। इसमें आपको एक बात का ध्यान रखना है कि ये कपड़े की जो लंबाई आपके यहाँ पर छोटी पड़ी है, ये कम से कम इतनी होनी चाहिए जितना ये आपका पेपर था। हम इसको नाप लेते हैं एक बार, क्या ये पेपर हमारा इसका बराबर है? ये देखिए, ये बिल्कुल आपका पेपर के बराबर ये आपका कपड़ा यहाँ पर हो चुका है। हल्का सा थोड़ा फालतू है तो ये कोई बात नहीं, ये चल जाएगा इतना। बाकी बाकी सब कुछ में इस, इसके पेपर के ही बराबर है। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, जिस तरीके से आपने चुन्नटें यहाँ नीचे डाली है, इसी प्रकार से चुन्नटें आपको इसके ऊपर यहाँ पर भी डालनी है।
ये ऊपर भी आप चुनट डालने के बाद ये देखिए, ये आपका कपड़ा कुछ ऐसा होना चाहिए ताकि ये बिल्कुल ऐसा लगे जैसे कि ये स्ट्रेट हो, कहीं ऐसा ना लगे कि ऊपर का पार्ट में आपने चुनट ज़्यादा डाल दी, नीचे कम डाल दी, कहीं ऐसा ना ये ऐसे मुड़ जाए या फिर ये ऐसे हो जाए, ऐसा नहीं करना। आपको थोड़ा इसको स्ट्रेट सा रखना है ताकि स्ट्रेट सा लगे। अब इसके बाद में ये जो आप, और देखिए इसको जब आप इसको हल्का खींचेंगे तो ये आपका जो पूरा पोर्शन है चुनट वाला इस तरीके से आपका ऐसे ऐसे उभर कर आएगा और जब आप इसको पहनोगे तो पहनने के बाद भी ये ऐसे उठा हुआ ही आएगा, उभरा हुआ आएगा। तो इस तरीके से ये आपका पफ होता है, ये आपका एक गुब्बारे वाले आसन जिसको हम बोलते हैं, ये ये इस तरीके से आपकी शेप यहाँ पर ऐसे आ जाती है। अब इसके बाद में जो आपका नीचे वाला साइड है, नीचे की जो मोहरी है, यहाँ पर आपको बनानी है फ्रिल। ये हम अपना मैचिंग कपड़ा लेंगे। ये हमने अपने मैचिंग कपड़े से जो आपको दिखाया था उस कपड़े से हमने यहाँ पर एक साढ़े तीन इंच, थ्री पॉइंट फाइव इंच लंबी एक पट्टी कट कर ली है। ये देखिए, इस पट्टी चौड़ाई यहाँ पर हमने रखी है थ्री पॉइंट फाइव इंच, साढ़े तीन इंच। आपको यहाँ पर इस प्रकार से एक लंबी पट्टी ऐसे कट कर लेनी है। ये पट्टी काटने के बाद अब हम क्या करेंगे, अब आपको अपनी इस, इस पट्टी को यहाँ पर ऐसे फोल्ड करना है और इसके किनारे पर यहाँ पर आपको एक सिलाई लगानी है ताकि ये बंद हो जाए। तो ये हमने अपनी पट्टी में यहाँ पर ऐसे सिलाई लगा दी है। सिलाई लगाने के बाद अब आपको इसकी बनानी पड़ेगी फ्रिल। तो फ्रिल बनाने के लिए आपको यहाँ से कपड़े को मशीन में डालना है ऐसे, और हाथों से आपको यहाँ पर इस तरीके से कुछ प्लेटें बनानी हैं। इन प्लेटों से ही हम फ्रिल बनाएंगे, इनको हम फ्रिल बोलते हैं। कोशिश आपको ये करनी है कि आपकी जो ये जो जितनी प्लेटें हैं, इन प्लेटों का सबका साइज़ बराबर रहे। ये देखिए दोस्तों, ये आपकी जो फ्रिल है यहाँ पर ऐसे ये बन चुकी है। अब आपको इस फ्रिल को अपनी आस्तीन में अटैच करना है। तो यहाँ से इसको हम यहाँ पर रखेंगे इस प्रकार से, ऐसे रखा और यहाँ पर इसमें एक सिलाई लगाएंगे।
इसको हम इसे पलटेंगे और इसके ऊपर की साइड यहाँ पर आपको एक हल्की एक किनारे की सिलाई लगानी है। ये देखिए दोस्तों, ये हमने अपनी स्लीव्स की मोरी पर यहाँ पर बहुत अच्छी फ्रिल लगा दी है। फ्रिल लगाने के बाद अब आपको इसको यहाँ पर ऐसे फोल्ड करना है इस तरीके से, और जितनी भी आपकी आस्तीन की गोलाई है, या फिर जितनी भी आपकी मोरी है, जितना भी आप यहाँ पर टाइट पहनते हैं उतना ही आपको यहाँ पर ऐसे निशान लगा लेना है। ऐसे निशान लगाकर अब आपको उसको यहाँ से बंद करना है। ये ऐसे बंद होने के बाद ये आपकी जो स्लीव्स है, पफ स्लीव्स बनकर तैयार हो चुकी है। इस आस्तीन को जो आपकी kurti या सूट में या फिर जो Blouse में अटैच करने का जो तरीका वो नॉर्मली होगा। जिस तरीके से आप नॉर्मली अपनी हर एक स्लीव्स को या फिर अपनी आस्तीन को उसमें अटैच करते हैं kurti, सूट या Blouse में, उसी प्रकार से आपको उसमें अटैच कर देना है। ये आपकी मोहरी है नीचे की और ये आपका ऊपर का आर्मोल है, सब कुछ नॉर्मली होगा। और यहाँ पर आकर हमारी जो डिज़ाइन की हमारी स्लीव्स है, हमारी जो पफ स्लीव्स है बन के तैयार हो चुकी है। और आपको आज की हमारी वीडियो कैसी लगी ये सब आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर ज़रूर बताएं। और अगर आपको हमारी इस वीडियो में, हमारे डिज़ाइन में अगर कुछ भी सीखने में कुछ परेशानी है तो आप हमें कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you, welcome again.